गुड मॉर्निंग एवरीबॉडी अब हम स्टार्ट करें कि करमुक्त अनुलाभ कौन कौन से हैं। देखिएगा, और जो पार्टली टैक्सेबल है या मतलब टैक्सेबल फॉर स्पेसिफिक एम्प्लॉय है, उनकी बात हम नेक्स्ट वीडियो में करेंगे। पहले हम बात करते हैं कि जो बिल्कुल टैक्स फ्री है। देखिए, टैक्स फ्री में सबसे पहले आ, कुछ आवास की सुविधा ऐसी होती है जो बिल्कुल टैक्स फ्री होती है। वो कहाँ कहाँ, यदि किसी माइन पर आवास की सुविधा अवेलेबल करवा रखी है, किसी समुद्र तट में जो तेल खोजने के काम में लगे हुए कर्मचारी है उनको आवास की सुविधाएँ वहीं उपलब्ध करवा रखी हो, कोई डैम का निर्माण हो रहा हो और वहीं पर उनको आवास दिलवा रखा हो, और कोई भी साइट चल रही है वहीं पर आवास दिलवा रखा हो, कोई भी पावर जनरेशन हो रही है वहाँ पर अगर मुफ्त आवास दिलवा रखा है तो उसकी सुविधा का मूल्य जीरो माना जाएगा, क्योंकि वहाँ तो परिस्थितियाँ ही ऐसी है कि उस आदमी को आपको रखना ही होगा, नियोक्ता को रखना ही होगा। तो वो तो अपने कार्यों को ज़्यादा परफेक्टली कराने के लिए वहाँ पर रखता है, इसलिए कोई सुविधा नहीं है, वो कोई सुविधा नहीं है। आप सोचे कि जंगल में कहीं माइंस पर काम चल रहा हो तो वहाँ क्या सुविधा है, मेरे को बताइए आप। कोई सुविधा वहाँ पर नहीं मानी जाती, तो इसका सुविधा का मूल्य भी क्या माना जाता है, शून्य यानी एग्जेम्प्टेड होती है। इसके अलावा जो मजिस्ट्रेट्स होते हैं, न्यायाधीश होते हैं, उनको अगर कोई आवास की सुविधा दी गई है तो वह भी क्या होगी, कर मुक्त होगी। इसके अलावा एक स्थान से दूसरे स्थान पर यदि ट्रांसफ़र हो जाए तो पंद्रह दिन तक अगर होटल में रहता है वो कर्मचारी तो वह सुविधा क्या होगी, करमुक्त होगी। परंतु यहाँ देखना होगा कि होटल का जो किराया चुकाया, हाँ पंद्रह दिन के बाद जो होटल का चुकाया गया किराया या वेतन का चौबीस परसेंट, जो भी दोनों में से कम है वो सुविधा का मूल्य मान लिया जाएगा। मतलब पंद्रह दिन तक तो आप होटल में रख सकते हो, कब, ट्रांसफ़र की कंडीशन में, तब तक तो वो एग्जेम्प्ट हो जाएगा। पंद्रह दिन के बाद भी यदि वो होटल में रहता है तो ऐसी स्थिति में जो भी रेंट होटल का चुकाया गया है और उसका वेतन का ट्वेंटी फोर परसेंट कैलकुलेट कर लिया जाएगा और उसको सुविधा का मूल्य मान लिया जाएगा। इसके बाद देखें बीस हज़ार तक मैं पहले ही बात कर चुका हूँ, यदि किसी ब्याज मुक्त ऋण की सुविधा कोई नियोक्ता अपने कर्मचारी को देता है तो बीस हज़ार तक के ब्याज ऋण, ब्याज मुक्त ऋण की सुविधा क्या होगी, एग्जेम्प्ट होगी। कंप्यूटर लैपटॉप का उपयोग करने के लिए देता है तो कंप्यूटर का उपयोग, लैपटॉप का उपयोग भी क्या होगा, एग्जेम्प्ट होगा। गैर मौद्रिक अनुलाभों पर नियोक्ता द्वारा कर, देखिएगा आप, यदि कोई नॉन मॉनेटरी प्रिक्विजिट्स है और उनके ऊपर नियोक्ता स्वयं कोई कर चुकाता है तो बिल्कुल एग्जेम्प्ट होगा, यहाँ पर ये सुविधा का मूल्य नहीं माना जाएगा। फिर देखिए घर से कार्यालय और कार्यालय से घर आने जाने के लिए यदि कोई वाहन की सुविधा, वाहन लगा रखा उन्होंने कि चलो हमारी बस आपको ले आएगी और हमारी बस ही आपको क्या करेगी, छोड़ देगी वहाँ तक, तो वह भी क्या होगा, एग्जेम्प्ट परक्विजिट्स होगा। कोई रिफ्रेशर कोर्स, कोई ट्रेनिंग वगैरह अगर कर्मचारी को करवा रहे हैं उस पर कोई खर्च हो रहा है तो वह भी क्या होगा, एग्जेम्प्ट होगा। टेलीफोन मोबाइल का बिल यदि चुका रहा है नियोक्ता तो वह भी क्या होगा, एग्जेम्प्ट होगा। सामूहिक मनोरंजन, एंटरटेनमेंट, यानी ग्रुप में पूरे पूरे कर्मचारियों को एंटरटेनमेंट, पूरे पूरे कर्मचारियों का दुर्घटना बीमा आदि की कोई सुविधा है तो वह भी क्या होगी, एग्जेम्प्ट होगी। तो ये आपको करमुक्त अनुलाभों का थोड़ा सा कैलकुलेशन देखना है कि कैसे करमुक्त अनुलाभ कौन-कौन से होते हैं। Okay, thank you.